फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। साथियों, आज हम पढ़ेंगे फिजिक्स के इम्पोर्टेंट सवाल। तो कार्य और ऊर्जा का ऐसा यूनिट जूल होता है, विद्युत धारा का ऐसा यूनिट एम्पियर होता है, ताप का ऐसा यूनिट केल्विन होता है, बल का न्यूटन होता है, दाब का ऐसा यूनिट पास्कल होता है, शक्ति का ऐसा यूनिट वाट होता है, फ्रीक्वेंसी यानी कि फ्रीक्वेंसी का आवृत्ति का ऐसा यूनिट हर्ट्ज होता है, विद्युत आवेश का ऐसा यूनिट कूलम्ब होता है। ठीक है, नेक्स्ट है ज्योति तीव्रता का ऐसा यूनिट एंगस्ट्रॉम होता है, तरंग दैर्ध्य का ऐसा यूनिट एंगस्ट्रॉम होता है। बल के विमीय सूत्र क्या होता है, M L T minus two, ठीक होता है। नेक्स्ट है कार्य और ऊर्जा का विमीय सूत्र M L T T inverse होता है। ठीक है, एक एंगस्ट्रॉम बराबर दस के पावर माइनस दस होता है, एक एंगस्ट्रॉम बराबर। नेक्स्ट है एक प्रकाश वर्ष बराबर नौ पॉइंट फोर सिक्स इंटू दस के पावर पंद्रह होता है, एक प्रकाश वर्ष बराबर। नेक्स्ट है एक पिकोग्राम बराबर दस के पावर माइनस बारह ग्राम होता है, एक माइक्रोग्राम बराबर दस के पावर माइनस छः, एक फेमटोग्राम बराबर दस के पावर माइनस पंद्रह, एक मिलीग्राम दस के पावर माइनस तीन, एक नैनोग्राम बराबर दस के पावर माइनस नौ होता है। एक माइक्रोन एक माइक्रोन बराबर दस के पावर माइनस छः, एक नैनोमीटर बराबर दस के पावर माइनस नौ, एक एंगस्ट्रॉम बराबर दस के पावर माइनस दस, एक फर्मीमीटर बराबर दस के पावर माइनस पंद्रह। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। नेक्स्ट हम आगे देखते हैं। अब देख लीजिए, एक तरफ है उपकरण और उसका प्रयोग। अल्टीमीटर का प्रयोग हम ऊंचाई मापने के लिए करते हैं, एमीटर का विद्युत धारा मापने के लिए करते हैं, एनीमोमीटर से वायु वेग हम नापते हैं, एंटियोमीटर से हम सौर विकिरण को मापते हैं। नेक्स्ट है इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट हम देखेंगे, बैरोग्राफ से हम वायुमंडलीय दाब मापते हैं। नेक्स्ट है बैरोमीटर से हम वायुमंडलीय दाब मापी यंत्र होता है। कैलिपर से हम वस्तुओं के आंतरिक और बाह्य व्यास को मापते हैं कैलिपर से, ठीक है। इसमें और कोई इम्पोर्टेंट नहीं है उतना, तो हम आगे बढ़ जाते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है टॉपिक, सदिश और अदिश हमेशा पूछे जाते हैं कि निम्न में से सदिश राशि कौन है, तो आपको बताना है। तो सदिश राशि द्रव्यमान, गति, कार्य, समय, शक्ति और ऊर्जा, ये सदिश राशि हैं। अदिश राशि विस्थापन, आवेग, त्वरण, बल और संवेग, ये है अदिश राशि। न्यूटन के प्रथम गति को हम इनर्शिया की गति, इनर्शिया भी कहते हैं। रॉकेट न्यूटन के तृतीय गति पे काम करता है। एक हॉर्स पावर बराबर सात सौ छियालीस वाट होता है। एक किलोवाट बराबर थ्री पॉइंट सिक्स इंटू दस के पावर छः होता है, एक किलो वाट बराबर। डायनेमो का काम यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन करना होता है। नेक्स्ट नेक्स्ट हम देख लेते हैं। नेक्स्ट है, सॉरी फ्रेंड्स, नेक्स्ट है हमारा बैरोमीटर का अचानक गिरना आंधी का सूचक है। बैरोमीटर का अचानक से गिरना, बैरोमीटर का धीरे गिरना वर्षा का सूचक है। नेक्स्ट है, बैरोमीटर का धीरे से उठना साफ मौसम का प्रतीक है। अल्ट्रासोनिक बीस हज़ार हर्ट्ज से अधिक होता है वेग तो हम उसे अल्ट्रासोनिक कहते हैं, और उससे कम होता है तो हम इंफ्रासोनिक बोलते हैं। एस एक्सरे का आविष्कारक रॉन्टजन ने किया है। गामा रेज का आविष्कारक बैकरेल ने किया है। पायरोमीटर से हम उष्मा मापते हैं। ऊर्ध्वपातन किसे कहते हैं, यानी कि सब्लिमेशन वह प्रक्रिया है जो ठोस को गैस में परिवर्तन कर देता है। प्रकाश की गति सबसे ज़्यादा किसमें होती है, तो निर्वात में होती है, यानी कि वैक्यूम में। अवतल दर्पण का काम क्या होता है, दाढ़ी बनाने में हम गाड़ी के हेडलाइट में आंख, कान, नाक के डॉक्टर अवतल दर्पण का प्रयोग करते हैं। ट्रांसपेरेंट यानी कि जिससे लाइट नहीं पास होता है, सॉरी लाइट पास होता है, जिससे लाइट पास होता है उसे ट्रांसपेरेंट बोलते हैं। ओपेक लाइट जिससे पास नहीं होता है उसे हम ओपेक बोलते हैं। हीरा का चमकना पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण हीरा चमकता है। पावर का ऐसा यूनिट क्या होता है, डायोप्टर होता है पावर का ऐसा यूनिट। मायोपिया दूर के वस्तु देखने में कष्ट होता है मायोपिया में, इसका निवारण अवतल दर्पण है। दूर दृष्टि दोष यानी कि हाइपरमेट्रोपिया, निकट के वस्तु देखने में कष्ट होता है, निवारण इसका उत्तल दर्पण है। टेलीस्कोप में उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। सबसे ज़्यादा परिवर्तन गुलाबी और सबसे कम लाल का होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, प्रोटॉन का आविष्कारक रदरफोर्ड है, न्यूट्रॉन का चैडविक है, इलेक्ट्रॉन का जे जे थॉम्सन है। एटम बम का आविष्कारक, एटम बम, बम न्यूक्लियर फिजन पर काम करता है, ये फिजन है न्यूक्लियर फिजन, और हाइड्रोजन बम न्यूक्लियर फ्यूजन पर। इसको बहुत ध्यान से आप देख लें। आइसोटोप की में किसे कहते हैं, जिसमें एटॉमिक नंबर समान हो और एटॉमिक मास यानी कि भार अलग अलग हो और एटॉमिक नंबर बराबर हो, उसे हम आइसोटोप कहते हैं। नेक्स्ट है, आइसोबार किसे कहते हैं, जिसमें भार, भार समान हो और एटॉमिक नंबर जिसका डिफरेंस हो उसे हम आइसोबार कहते हैं। न्यूक्लियर फ्यूजन यूरेनियम 235 पे काम करता है न्यूक्लियर फ्यूजन। नेक्स्ट है, गति का नियम न्यूटन ने दिया, अणु डाल्टन ने दिया, इसका प्रतिपादन किया है। ऊर्ध्वपातन का जो सिद्धांत है वो आर्किमिडीज ने दिया है। डायनामाइट का आविष्कारक अल्फ्रेड नोबेल ने किया है। नेक्स्ट अब थोड़ा केमिस्ट्री का देख लेते हैं। एक एवोगाड्रो बराबर सिक्स दशमलव दो जीरो टू थ्री इंटू दस के पावर ट्वेंटी थ्री होता है एक एवोगाड्रो बराबर। पीरियोडिक टेबल किसने दिया, तो मेंडलीफ ने दिया। एस ब्लॉक अल्कली और अल्कलाइन मेटल्स जो होते हैं वो एस ब्लॉक में होते हैं। साइट्रिक अम्ल खट्टे पदार्थ में होते हैं। लैक्टिक अम्ल खट्टा दूध में होता है। लैक्टिक अम्ल टार्टेरिक एसिड अंगूर में होता है, ठीक है। मैलिक एसिड सेब में होता है।
और ऑक्सालिक एसिड टमाटो में होता है, यानी कि टमाटर में होता है। साथियों, आशा करते हैं कि ये वीडियो अच्छा लगा होगा आपको, और मैं इसका केमिस्ट्री का जो भी पार्ट रिमेनिंग बच गया है और बायोलॉजी का, ये आपको कल तक मिल जाएगा, मैं कोशिश करूँगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.